Cancer rashi with Capricorn, आपका रिलेशनशिप कैसे चल रहा है? This is Gitu Mirpuri from Divine Touch Healing Academy. Divine Touch Healing Academy में tarot रीडिंग, Astrology, Numerology के कंसल्टेशंस दिए जाते हैं। आप ये कंसल्टेशंस ऑनलाइन भी ले सकते हैं। आपके रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो वो प्लानिटरी पोजीशंस के साथ चेंज होते हैं। कई बार ऐसे होता है कि हम आउटसाइडर्स का हेल्प लेते हैं पर हमारे स्टार्स ही नेगेटिव होते हैं, तो वो आउटसाइडर्स के आने से रिलेशनशिप और बिगड़ जाते हैं। आपको एस्ट्रोलॉजी कंसल्टेशन लेकर, Tarot कंसल्टेशन लेकर ही आगे बढ़ना चाहिए और अगर प्लानिटरी पोजीशंस पॉजिटिव हो रही हैं तब जाकर आपको किसी को हेल्प लेकर आपके रिलेशनशिप को पॉजिटिव होने का उम्मीद रख सकते हैं। सो, आपके प्लानिटरी पोजीशन, उनका इफेक्ट बहुत ज़रूरी है देखना आपके लाइफ के ऊपर। ये वीडियो बन रहा है cancer rashi का capricorn rashi के साथ रिलेशनशिप कैसा है। सो, यहाँ पर देखेंगे कि Tarot क्या एडवाइस दे रहा है। cancer rashi का एट प्रेजेंट आप बहुत ही गिवर हैं, आप आप आ, बिल्कुल भी नहीं सोचते हैं। आपने आपका करियर, आपका टाइम, बहुत कुछ सेक्रीफाइस किया है आपके रिलेशनशिप के लिए। आपके जो आपके जो पार्टनर है capricorn rashi, उनका अभी फेस अच्छा नहीं चल रहा है और वो अपने पास्ट को लेकर बहुत ही दुखी हैं, चिंतित हैं और प्रेजेंट पे उनका बिल्कुल भी ध्यान नहीं है। लेकिन आपके जो कार्ड्स हैं वो बहुत पॉजिटिव आए हैं। आप इसी रिलेशनशिप पे अपना टाइम, एफर्ट्स, एनर्जी दें और बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे इस रिलेशनशिप से बाहर आएँ। अगर आप इस रिलेशनशिप से बाहर आते हैं तो आप देखते हैं यहाँ पे हार्ट के अंदर तीन स्वोर्ड्स हैं, आपको हर्ट होने वाला है और जिससे आप बीमार पड़ सकते हैं, डिप्रेशन में जा सकते हैं और बहुत ही नेगेटिव फेस में जा सकते हैं। इसीलिए आप आपके रिलेशनशिप पे आ, ऐसे नहीं सोचें कि ये एनर्जी, टाइम खर्च हो रहा है उसका क्या होगा। इसमें आपको धीरे मिलेंगे फ्रूट्स, पर मिलेंगे ज़रूर। आपके पार्टनर में बहुत जल्दी चेंजेस आने वाले हैं। वो अपने रिलेशनशिप की तरफ ध्यान देंगे और इस रिलेशनशिप को पॉजिटिविटी, कमिटमेंट की तरफ लेकर जाएंगे। ऑलरेडी आप मैरिड हैं तो आप एक फॉरगिविंग मोड में रहें। बिल्कुल भी आपके पार्टनर के मिस्टेक्स को हाईलाइट नहीं करें, नज़रअंदाज करें कुछ समय के लिए। जैसे यहाँ पर आया है तीन महीने के लिए आप पार्टनर को फ्री छोड़ें, उन्हें फ्रीडम दें, उन्हें अपने नेचुरल मोड में आने के लिए टाइम दें और आपको आपके फ्रेंड्स, फैमिली का सपोर्ट मिलने वाला है। आप Cancer राशि जो है यहाँ पर दिखाता है कि आप बहुत अच्छे गिवर हैं और आप के जो पार्टनर हैं उनके लिए नेगेटिव कार्ड आया है, इसलिए मैं रेमेडीज़ उनके लिए बताऊंगी कैप्रिकॉर्न राशि वालों के लिए, क्योंकि उनका साढ़े साती चल रहा है। ये भी एक रीज़न हो सकता है आपके रिलेशनशिप नेगेटिव होने का। तो वो थोड़े समय के लिए होगा और जैसे ही साढ़े साती का फर्स्ट फेज चला जाएगा आपका रिलेशनशिप पॉजिटिव हो जाएगा। कैप्रिकॉर्न राशि वाले जो हैं उन्हें हनुमान चालीसा डेली रिसाइट करना है, काले कपड़े जो हैं बिल्कुल अवॉइड करने हैं और आपको शनि मंदिर ज़रूर जाना है। तो आप अगर अपने पार्टनर को शनि मंदिर लेके जा सकते हैं एवरी सैटरडे, या घर पर ही आप दोनों मिलकर हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो इससे आपका रिलेशनशिप पॉजिटिव हो जाएगा। Thank you.